आज अपन है Adinatha Auto Agency यहाँ पे। तो यहाँ पे हीरो की सारी बाइक्स अवेलेबल है। अगर आपको हीरो की कौन सी भी बाइक चाहिए तो यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हो।
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं वॉक अराउंड वीडियो बनाने वाला हूँ हीरो की xtreme वन सिक्सटी बाइक का। आगे से बाइक कुछ ऐसी दिखती है, पूरा एल ई डी सेटअप है आगे का, इंडिकेटर्स एज वेल एज जो आगे का लाइट है हेडलैम्प वो भी एल ई डी में है। अगर पीछे से आप देख पा रहे होगे तो पीछे भी पूरा एल ई डी सेटअप है। और ख़ास करके ये जो टेल लाइट है, ये टेल लाइट पीछे से ऐसे दिखती नहीं, जब अपन गाड़ी ऑन करते हैं उस टाइम ये विजिबल हो जाती है, लेकिन क्योंकि टेल लैम्प का जो कवर है वो ब्लैक शेड में होने की वजह से वो पूरी बॉडी में मर्ज हो जा रही है। इंडिकेटर्स भी अच्छे खासे क्वालिटी के लग रही है। और अगर बात करें मीटर कंसोल की, तो गाड़ी चालू करने के बाद कुछ ऐसा मीटर कंसोल आ जाता है। यहाँ पे गियर इंडिकेटर है, न्यूट्रल कर दिया तो यहाँ पे न्यूट्रल का इंडिकेशन आ गया और यहाँ पे गियर के यहाँ पे भी एन आ गया। यहाँ पे रेव बैंड है जो अपन गाड़ी रेव करेंगे उसका। एम का जो बटन है ये वाला ये वाला बटन अगर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वो ओडोमीटर चेंज हो जाता है, trip trip B and odo ऐसा दिखाता है। यहाँ पे क्लॉक है, होप से विजिबल हो पा रहा होगा। फ्यूल गेज है यहाँ पे। यहाँ पे न्यूट्रल का इंडिकेशन है, engine light and side stand का सेंसर है, इसकी वजह से उसका भी इंडिकेशन है यहाँ पे। ऐसा कुछ अपना मीटर है, निगेटिव डिस्प्ले टाइप है, जैसे कि एम टी में आता है उसी टाइप में। गाड़ी की चाबी कुछ ऐसी दिखती है, अपन चाबी लगाते हैं तो उसके नीचे ये ऐसा यू एस बी हब है और इसका जो स्प्रिंग है वो भी अच्छा खासा है, इसकी वजह से वो ऑटो लॉक हो जाता है। यू एस बी हब है यहाँ पे, तो आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हो राइडिंग के टाइम पे। हैंडल बार कुछ इस तरह का है और मिरर्स की क्वालिटी अगर देखेंगे तो मिरर कुछ ऐसे है, दिखने में थोड़ा मतलब अलग शेप का मिरर है इस बार, लेकिन विजिबिलिटी एक नंबर प्रोवाइड करता ही है। और हैंडल ग्रिप्स कुछ ऐसी है। यहाँ पे इंजन किल स्विच और स्टार्ट बटन एक ही है। हज़ार्ड लाइट का स्विच है यहाँ पे। यहाँ पे हाई बीम लो बीम का बटन है और पास के लिए यहाँ पे पास स्विच, इंडिकेटर के लिए टर्न सिग्नल, यहाँ पे भी बटन दिया है इन्होंने, so that you can reset your indicator. यहाँ पे हॉर्न का बटन है और कुछ ऐसा हॉर्न बजता है इसका। अगर अपन हज़ार्ड देखेंगे, अभी हज़ार्ड मैंने चालू कर दिया है, तो कुछ ऐसा हज़ार्ड लाइट दिखता है इसका। और ये अच्छे खासे डी आर एल दिखते हैं इसके। डी आर एल की क्वालिटी भी अच्छी है और डी आर एल का लुक भी अच्छा है। तो सस्पेंशन अगर देखेंगे तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है इसका। अगर प्रो मॉडल लेंगे तो उसमें यू एस डी मिलेंगे अपने को गोल्डन। आगे की साइड से मिरर कुछ ऐसा दिखता है इसका, मिरर की क्वालिटी अच्छी है। यहाँ पे brake, brake lever and clutch lever. तो अगर एक चीज़ आप गौर कर पाओगे, ये देखो एक उंगली से मैं क्लच इसका प्रेस कर पा रहा हूँ। क्लच इसका लाइटर साइड पे है। और शॉक अब्सर पे यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स है, आदिनाथ ऑटो की ब्रांडिंग है। तो आगे का जो टायर है उसके एलॉय जो है सेवनटीन इंचेस का रिम है उसका और हंड्रेड सेक्शन का टायर है, आप देख सकते हो hundred eighty eighty and seventeen. और पिछला वाला जो टायर है तो वो वन थर्टी सेक्शन का है। यहाँ पे आप देख सकते हो वन थर्टी, सेवेंटी और सेवनटीन रेडियल टायर है दोनों भी। और ये जो इंजन है, ये जो इंजन है तो ये इंजन प्रोड्यूस करता है ये sixteen point six brake horse power and fourteen newton metre का massive torque, fourteen point six newton metre का टॉर्क। यहाँ पे हीरो की बैजिंग, एच उनका लोगो, एक्सट्रीम उसकी बैजिंग है यहाँ पे। और यहाँ पे हीट शील्ड दिया है, मेटल में है वो भी। यहाँ पे ऑटो सेंसर है, होप सो विजिबल हो पा रहा होगा। तो हीट शील्ड दिया है, वो एक अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे भी इन्होंने हीट शील्ड दिया है। यहाँ पे भी पेडल डिस्क है और आगे वाला भी पेडल डिस्क है with A B S, single channel A B S है गाड़ी में। तो पिलियन के लिए पैर रखने के लिए जो फुट पेग है उसकी क्वालिटी भी अच्छी है। ये देखो वो लॉक हो जाता है, उसका लॉकिंग साउंड सुन सकते हो। ये राइडर का फुट पेग है। यहाँ पे ब्रेक किक भी है इस गाड़ी में, जो प्रो मॉडल है उसमें किक नहीं रहती। और जो सस्पेंशन है वो मोनोशॉक सस्पेंशन है, यहाँ पे आप देख सकते हो वाइट कलर में है। वन सिक्सटी are की यहाँ पे बैजिंग है, पकड़ने के लिए राइडर पिलियन को ग्रैब रेल्स, ग्रैब रेल्स की भी क्वालिटी अच्छी दिख रही है। यहाँ पे अपना हेलमेट है, उसके नीचे पिलियन बैठ सकता है। Let me move my helmet. तो अच्छा खासा सीट है पिलियन के लिए और सॉफ्टर सीट है यहाँ पे। ट्वेल्व लीटर का फ्यूल टैंक है, प्लास्टिक में आता है फ्यूल टैंक इसका, क्यों क्योंकि नेकेड कैटेगरी में ही आती है बाइक वैसे तो। इंजन कुछ ऐसा दिखता है इसका, fourteen point six newton metre torque produce करता है ये इंजन। स्टैंड भी आता है गाड़ी में। और गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ा कम है, one sixty five M M का ही ग्राउंड क्लियरेंस है। सीट हाइट हालांकि seven ninety five M M है, वो भी अच्छी है मतलब एवरेज इंडियन राइडर के लिए। एक बार ओवरलुक ले लेते हैं गाड़ी का अपन हैंडल का। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये डब्बी जो दिख रही है तो वहाँ पे ऑयल रिजर्वायर है वो पिछले वाले डिस्क के लिए, और आगे का ऑयल रिजर्वायर यहाँ पे है अगले वाले डिस्क का। तो कुछ ऐसी गाड़ी दिखती है अच्छी खासी, तो एकदम मस्कुलर टैंक है गाड़ी का, कुछ ऐसा दिखता है प्रॉपर टैंक। आगे से अपन देखेंगे तो राइडर को कुछ ऐसी फील होगी गाड़ी दिखने दिखने में, ऐसा कुछ टैंक दिखता है। ऐसा मीटर कंसोल है इसका। एक बार और फिर से मीटर कंसोल दिखा देता हूँ। तो ऐसा कुछ मीटर कंसोल दिखता है इसका। और यहाँ पे यू एस बी चार्जिंग के लिए यू एस बी पॉइंट है, एक अच्छा नाइस टच है वो भी। Hero one sixty, Hero Xtreme one sixty में इतने ही अपडेट्स है, इतने ही स्पेसिफिकेशन है इस गाड़ी के। आ, मैंने सारे स्पेस स्पेसिफिकेशन कवर करने का ट्राई किया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो do like, share and subscribe to my YouTube channel. Always ride, always wear riding gears and ride carefully, and also follow me on Instagram. मेरा इंस्टाग्राम का आईडी भी यही है, we three tejas करके। सो, मैं यहीं पे रुकता हूँ अभी। अपने चैनल को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। चैनल का नाम भी we three tejas से। So bye guys.